खुदा ने कहा दोस्ती न कर, दोस्ती के भीड़ में तू कहीं खो जाएगी। मैंने कहा कभी जमीन पर आकर मेरे दोस्तों से मिल ए खुदा, तू भी ऊपर जाना भूल जाएगा। नए नए से आए थे, एक दूजे से अनजान, नाम पूछते बतलाते थे, फिर थोड़ा सा मुस्कुराते थे। सुबह सुबह उठकर मेस में लंबी लाइन लगाते थे, तभी एक दूसरे का हाल चाल पूछ लिया करते थे। बस से कॉलेज तक सब संग में आते जाते थे। रास्ते में पड़ने वाले पुल पर गोरी विदेशी मैमों को देखकर जोर जोर से चिल्लाते थे। हर असाइनमेंट छाप छाप कर अपना ज्ञान बढ़ाया है और कुछ आया ना आया, नकल करना बखूबी आया है। पहले जाने वाली बस में लद लद कर कॉलेज से आते थे। उस चिड़िया घर जैसे कमरे में आराम से सो जाया करते थे। मास बंक प्रॉक्सी के जरिए पढ़ाकुओं को, यस गाइस, पढ़ाकुओं को गधे और घोड़े का फर्क समझाया करते थे। सर के क्लास में हम सब खराटे खूब लगाते थे। मैम को देख देख कर मन ही मन में हर्षाते थे। Specially for my C S friends. सुट्टे पर सुट्टे हम सब खूब उड़ाते थे। हर खुशी के मौके पर बियर पर बियर चढ़ाते थे। एग्जाम समय आने पर खुद को रात रात जगाया करते थे। समझ नहीं आने पर मुझे पढ़ा दे यार का नारा खूब लगाते थे। This line is specially for my roommate Aayushi Gupta. ये हमेशा बोलती है अपने एग्जाम टाइम आने पर अपने दोस्तों को कॉल करके, खासतौर से Rahul, Vaibhav, sunny, कि यार पढ़ा दे मेरे को कुछ नहीं आ रहा है। अब प्लेसमेंट का टाइम आया, टेंशन साथ लाया। कुछ लोग की लग गई, कुछ लोग की लगने वाली है। नौकरी की चिंता क्यों करते हो, नौकरी तो अपनी घर वाली है। आज नहीं तो कल खुद चल के आने वाली है। आज भले ही रूठी हो जरा, कल मान ही जानी है। कुछ को गूगल, कुछ को टी सी एस, यारो मिल ही जानी है। ये मौज मस्ती की जिंदगी फिर ना कभी आएगी। चार बरस जीवन के ये सबसे सुखमय कहलाएगी। बीवी होगे, बच्चे होंगे, पति होगा, उनको खूब बताएंगे। चार बरस जिंदगी के यारो वापस कभी नहीं आएंगे। खुदा ने कहा दोस्त।